तो आज का ये वीडियो स्पेसिफिक स्टूडेंट्स के लिए है। अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो आप इस वीडियो को पूरा देखना, स्टूडेंट नहीं है तो भी वीडियो को पूरा देखना और इस वीडियो को अपने दोस्तों फ्रेंड्स को शेयर करना ताकि वो लोग बहुत कुछ सीख सके। और आप मुझे कमेंट करके बताना आप में से कौन-कौन स्टूडेंट है। मेरा नाम है इमरान और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल EFA। सो, आजकल स्टूडेंट्स को अपना करियर का डिसीजन लेने के दौरान बहुत ही मुश्किलों का सामना करना पड़ता है, बहुत कुछ कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है। फाइनेंशियल प्रॉब्लम और जिम्मेदारियों की वजह से कुछ ऐसे कदम उठा लेते हैं जिसमें उनको भी नहीं पता होता है कि हम क्या कर रहे हैं, इसमें फ्यूचर हमारा क्या है। और ऐसे कदम उठाने का रीज़न क्या है? स्किल्स की कमी। किसी भी करियर में स्किल्स का होना बहुत ज़रूरी है। स्किल्स है तो आप अपने करियर में आगे ग्रो करेंगे। कोर्स इतने महंगे हैं कि अच्छे कोर्स स्टूडेंट्स ले नहीं सकते। ईएमआई पर भी अवेलेबल है कोर्स, लेकिन ईएमआई को चुकाना भी ये भी एक मुश्किल का काम है। इस वजह से स्टूडेंट्स सस्ते कोर्स को ही चुनते हैं। आज के स्टूडेंट्स में गाइडेंस की कमी है, उनको समझाने वाला कोई नहीं है, जिस वजह से वो ऐसे कोर्स को चुन लेते हैं जो उनके लिए बेकार साबित होते हैं। ज्यादातर इंस्टीट्यूट्स का फोकस होता है थ्योरी और आउटडेटेड टेक स्टैक सिखाने में, उसके बाद आपको सर्टिफिकेट और डिग्री दे देते हैं। स्किल से ज्यादा इंपॉर्टेंट है डिग्री, because financial problem की वजह से पढ़ाई छोड़कर स्टूडेंट्स जॉब कर लेते हैं और अगर जॉब्स कर रहे हैं तो जॉब्स छोड़कर पढ़ाई करना मुश्किल लगता है। और कुछ स्टूडेंट्स ने अपना सफ़र शुरू कर दिया है, कॉलेज में है, फाइनल ईयर में है और जो कोर्स कर रहे हैं उन्हें लगता है वो कोर्स सही है या नहीं है, या उन्होंने बहुत कुछ नहीं सीखा है। यूथ ऐसी अपनी बोरिंग जॉब में फंस गए हैं जो उन्हें कुछ भी नहीं सिखा रहा है और अपने करियर में वो आगे ही नहीं बढ़ पा रहे हैं। वो अपने स्किल्स को अपग्रेड करने या और जिम्मेदारियां लेने के लिए, अच्छी जॉब पाने के लिए एक अच्छे कोर्स की ज़रूरत महसूस करते हैं। इन सभी रीजंस की वजह से स्टूडेंट्स खुद से समझौता कर लेते हैं और ऐसा कोर्स ले लेते हैं जो उनके काम का नहीं है और वहीं पर एंड हो जाता है। उनके पास स्किल्स की कमी होती है और वो अपने करियर के लिए सही फैसला नहीं ले पाते हैं और अपनी प्रोफेशनल लाइफ को वो और ज़्यादा सक्सेस नहीं बना पाते हैं। आजकल इंटरनेट का ज़माना है, सभी चीज़ें ऑनलाइन है, स्टडी भी ऑनलाइन है। और Masai school, Masai school एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो Software Developer के करियर के रूप में आपके करियर को लॉन्च करने में मदद करेगा। अब आप खुद से समझौता करना बंद कर सकते हैं और Masai school की तरफ से जारी किए गए कोर्स के लिए एडमिशन ओपन हो चुका है। Career focus and skills building school जो आपको इंडस्ट्री के लिए तैयार होने के लिए ट्रेन करता है और ये आपसे पैसे तभी लेंगे जब आप पैसे कमाने लगेंगे। जी हाँ, ये पॉसिबल है आईएसए की वजह से, यानी कि Income share agreement. Full time course, part time course दोनों ही अवेलेबल हैं। Part Time course उनके लिए है जो लोग पहले से ही पढ़ रहे हैं या जो लोग बिजी हैं या जो लोग Full Time course को ज्वाइन नहीं कर सकते हैं। Full Time course के लिए एडमिशन open है, जिसके बारे में मैं आपको डिटेल में एक्सप्लेन करने जा रहा हूं। टाइमिंग यहाँ पर इंटेंसिव एंड इमर्सिव के लिए सुबह नौ बजे और रात नौ बजे, हफ्ते में छः दिन है फुल कोर्स के लिए। इन्होंने हाल ही में कैंप्स ओपन किए हैं इंदौर में, पटना में, पुणे में, बेंगलोर में, और 90% अटेंडेंस जरूरी है। और भी काफी सारे मल्टीपल प्रोजेक्ट्स यहाँ पर मिल जाते हैं। लगभग 1200 घंटे की coding, 100 घंटे की सॉफ्ट स्किल्स और भी बहुत कुछ, regular guest lecture and industry talk, जिससे ये पता चलता है Masai school के इंस्ट्रक्चर्स आपके इंडस्ट्री तैयार करने के लिए आपके साथ घंटों बिताते हैं। पूरा फोकस स्टूडेंट्स पर ही होता है। बात करें एलिजिबिलिटी की तो 18 से 28 तक की एज, क्वालिफिकेशन ट्वेल्थ पास और इनके किसी भी कोड की नॉलेज होना भी ज़रूरी नहीं है। कोर्स इंग्लिश में अवेलेबल है, इसलिए आपको इंग्लिश लैंग्वेज आना ज़रूरी है और आपके पास एक लैपटॉप होना चाहिए और अच्छा इंटरनेट कनेक्शन भी होना ज़रूरी है। Masai school सिर्फ टेक्निकल डेवलपमेंट पर काम नहीं करता है, बल्कि स्टूडेंट्स के होलिस्टिक डेवलपमेंट पर भी काम करता है। Communication and presentation skills and interview preparation, ये सभी कोर्स का पार्ट है। और Masai school की 200 से ज़्यादा कंपनियों के साथ पार्टनरशिप है। स्टूडेंट्स को टॉप टेक लीडिंग स्टार्टअप में रखा जाता है, जैसे कि यहाँ पर रेव, Samsung, small case, no broker, urban company और डुंजो, शेयर चैट एक्सेट्रा। और इनकी प्लेसमेंट सक्सेस रेट 90% प्लस है और इनकी एवरेज सैलरी 7.25 लाख पर एनुअल। और इनके जो हाईएस्ट स्टूडेंट हैं उनकी हाईएस्ट जो इनकम है वो 36 लाख पर एनुअल है। फैकल्टी की बात करें तो इनकी फैकल्टी काफ़ी एक्सपीरियंस्ड है, जैसे कि आईआईटी, आईआईएम, बीआईटी से हैं और सैमसंग, माइक्रोसॉफ्ट में काम कर चुके हैं। अब बात करते हैं आईएसए के बारे में, यानी कि income share agreement. Masai school की एक और यूएसपी, एक स्टूडेंट को उसकी एजुकेशन पर फोकस बनाए रखने में और फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स के बावजूद भी उसके करियर को बनाने में मदद करता है। आपको पेमेंट तभी देना है जब आप सालाना पाँच लाख या उससे ज़्यादा कमाने लगेंगे। अगर आप पाँच लाख से ज़्यादा सालाना कमाने लग जाते हैं उसके बाद ही आपको Masai school को पेमेंट करनी है। हर महीने यानी कि मंथली जो भी आप कमाएंगे उसका पंद्रह परसेंट प्लस जीएसटी ही देना है।
तीन साल में आपको तीन लाख रुपए पे करना है। अगर उस बीच आपकी जॉब छूट जाती है या आप पाँच लाख से घटकर सालाना थोड़े कम हो जाते हैं तो आपकी वो ईएमआई जो इंस्टॉलमेंट आप देंगे वो वहीं पर पॉज हो जाएगी, नहीं देना होगी, वहीं रुक जाएगी। और अगर आप कोर्स को बीच से छोड़ के जाते हैं तो कोर्स के शुरू के फर्स्ट यूनिट से छोड़ दें तो आपको कोई भी पेमेंट नहीं देना है। लेकिन अगर आप यूनिट टू, यूनिट फोर से छोड़ दें तो आपको फिफ्टी थाउजेंड देना होगा। और अगर आप यूनिट फाइव से छोड़ दें तो आपको हंड्रेड परसेंट यानी कि फुल पेमेंट करना होगा अगर आप कोर्स को छोड़ते हैं बीच से तो। यहाँ पर ग्लाइड प्रोग्राम भी है, क्या है ये? इनकी तरफ से एक पहली ऐसी पहल है जो शायद किसी ने नहीं की है, जो कि ये फाइनेंशियल सपोर्ट प्रोग्राम जो स्टूडेंट्स की फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स की टेंशन को खत्म करता है। टॉप परफॉर्मिंग स्टूडेंट्स को मिलेगा पंद्रह हजार रुपए पर मंथ खर्चे के लिए जब तक वो कोर्स करते हैं तब तक। स्टूडेंट्स को इस प्रोग्राम में फर्स्ट यूनिट में score, assignments, attendance, overall performance basis पर ही सिलेक्ट किया जाता है। ये ऑप्शनल है उनके लिए जिन्हें फाइनेंशियली नीड है। अगर फाइनेंशियली नीड है जिस स्टूडेंट को तो वो इसको सिलेक्ट कर सकते हैं। जब स्टूडेंट्स एनुअल पाँच लाख या पाँच लाख से ज़्यादा कमाने लग जाता है तब I S amount के साथ साथ इसको भी रिफंड करना होता है। और अब बात कर लेते हैं कोर्सेज एंड एडमिशन प्रोसेस के बारे में। जैसा कि मैंने पहले आपको बताया था कि Part Time course और Full Time course दोनों ही अवेलेबल हैं। Full stack web development full course के लिए है। इस कोर्स में आप सीखेंगे स्क्रैच से वेबसाइट कैसे बनाई जाती है, front end, back end and data structure और एल्गोरिदम दोनों ही सीख सकते हैं। और आप प्रोग्रामिंग लैंग्वेज भी सीख सकते हैं जैसे कि जावा स्क्रिप्ट है, एच टी एम एल है, रिएक्ट, रिएक्ट एक्सप्रेस है, C S S, Redux, Node, MongoDB. Full time course thirty weeks का है यानी कि तीस हफ्ते का है। ये कोर्स उनके लिए है जिन्हें coding का कुछ भी एक्सपीरियंस नहीं है, चाहे आपका टैलेंट आर्ट में हो, कॉमर्स में हो, आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। Full time course full stack web development के लिए Admissions open है और चार अक्टूबर से बैच भी शुरू हो चुकी है। आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से अप्लाई कर सकते हैं। Part Time course भी थर्टी वीक्स यानी कि तीस हफ्ते का है और सेम चीज़ें सिखाई जाती हैं, बस ड्यूरेशन थोड़ी सी डिफरेंस है और ड्यूरेशन क्या है वो आपकी स्क्रीन पर मैं शो कर दूंगा, आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। Part Time course उनके लिए है जो कॉलेज में हैं और दो हज़ार बाईस में अपना कोर्स पूरा करेंगे। ऐसा क्यों? क्योंकि जैसे ही वो अपना कोर्स पूरा कर लेते हैं उनको प्लेसमेंट के लिए बैठना होगा, इसलिए सिर्फ part time course final year students के लिए ही है।
चलिए अब एडमिशन प्रोसेस भी जान लेते हैं। स्टेप वन, पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना है, एक फॉर्म फिल करना है जिसमें आपको अपने बारे में बेसिक इंफॉर्मेशन फिल करनी है। Step two, M S A T देना होगा, मतलब Masai school admission test part one और टू। एक test high school maths and logical reasoning communication skills के बेस पर क्वेश्चंस होंगे आपकी जनरल स्किल्स के टेस्ट के लिए। Step three, documentation process, PAN card and sign up form, कोई भी रजिस्ट्रेशन फीस नहीं है। 19 नवंबर से शुरू होने वाले नवंबर बैच के लिए Admissions open है। डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि Masai school आपके लिए नहीं है तो आप अपने फ्रेंड या फैमिली को ये शेयर कर सकते हैं रेफर प्रोग्राम के थ्रू, जिसके तहत आप 5000 का अमेज़ोन वाउचर अर्न कर सकते हैं। बाकी ये ऐसी जानकारी है, ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएंगे तो उनका एक करियर बिल्ड हो सकेगा जो लोग अपनी जिम्मेदारियों से और अपनी फाइनेंशियल प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना और जितना हो सके उतना इस वीडियो को शेयर करना। मैं आपसे मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। लव you, bye bye और टेक केयर।